हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक तो माई चानल, माई सेल्फ लिशा, वी ओल लो अभी आजकल हम हर एक जगे, हर एक सोशल मीडिया पे, न्यूज पे, यूट्यूब पे, वाट्सप पे, हर जगे एक ही चीज सुन रहा है, वो है कोरोनवाइरस, कोरोनवाइरस इतनी स्पीडली स चाइना से निकल के हमारे देश में आ चुका है, और इंडिया में बहुत ही जगे बचने के लिए कुछ प्रेवेंटिव मेजर्स हम फॉलो कर सकते हैं, उससे रिलेटेड मैंने अल्रड़ी एक वीडियो शेयर किया है, अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया है, तो उसकी वीडियो चेक करना बहुत ही जदा हेलफुल है, और एक चीज़े जिससे आप करके आप अपने आपको उस इंफेक्शन से बचा सकते हैं, वो है, अपने हाथ को साफ सुतरा रखके, हैं सैनिटाइजर करके, तो हैं सैनिटाइजर के लिए, एक चीज़े जो आप कर सकते हैं अगर आपके पास पानी अवैलेबल है, तो आप फ्रीक्वेंटली थोड़ी थोड़ी देर में अपने हाण वाश कीजी, अगर आपके पास पानी अवैलेबल नहीं है, आप ऐसी जगे हैं, या बच्चे इस्कूल जा रहे हैं, या आपके हाजबन स ओफिस जा रहें, कई ज जादा हेल्फुल है ये आपके लिए ये वीडियो तो बिलकुल भी स्किप मत करना क्योंकि हैं अगर उस पे काम कर रहें तो आपके हाथ से वह बैक्टिरिया जा सकते हैं तो इसलिए आप अपने आपको ऑल्वेस थोड़ी थोड़ी दिर में हैं को सैनिटाइज रखें तो ब स्टॉक जाने हैं या फिर अवेलेबल है भी तो दुगने तिगने दामों में बेचे जाने हैं क्योंकि अभी उसकी बहुत जादा मांग है तो लोग ले भी रहे हैं तो इतने महेंगे सैनिटाइजर ना लेके मैं आज आपसे शेर करने वाले हूं कि गर पे होम मेड्स हंट 100% effective hand sanitizer कैसे बना सकते हैं बाहर की जैसे आप देखते हैं 50 60 या 70 रुपी चोटी सी वो एक बॉटल की दाम में हम 3 से 4 या 5 बॉटल गर पे बना सकते हैं तो चलिए आज आप से मैं शेर करते हूं कि 100% effective homemade hand sanitizer आप कैसे बना सकते हैं बहुत ही जादा easy है guys 3-4 आपको ingredients टेए उससे जादा कुछ भी नहीं चाहिए और ये जो ingredients मैं use करने वाली हूं बहुत ही जादा cheap है कोई इतने महंगे नहीं है उसकी जो product links है मैं आपको नीचे दे दूँगे description में तो आप जरूर चेक कर ले ना अगर आप online purchase करना चाहते हैं वन्ना ये easily कोई भी chemist shop में भी मिल जाएंगे तो this is how ये सारे ingredients हम use करके गर बैठे hand sanitizer बनाने वाले हैं तो चलिए देखते हैं किस तरह मैं homemade hand sanitizer बनाती हूं और बहुत ही जादा effective है आप देखते जाएगा किस तरह मैं ये बनाती हूं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो अगर आप like नहीं करते कोई बात नहीं पर share please करिएगा ताकि बहुत सारे लोगों तक ही पहुत सके वीडियो वो भी इस तरह गर बैठे home से hand sanitizer बनाए और अगर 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 नहीं है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेनी चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ज़रूर हीट कर देना ताकि ऐसे इंफोमेटी वीडियो के लिए आगे भी आपको notifications time to time मिलते रहे तो चलिए स्टाइट करते हैं ये वीडियो So friends आप देख सकते हैं ये ingredients हम यूज करने वाले हैं तो इसमें सबसे firstly मैं आपको दिखा देती हूँ आइजो प्रोफाइल रबिंग अलकोहल गाइस जिसे spirit भी कहा जाता है तो ये बेसिकल यूज के लिए हॉस्पिटल में यूज किया जाता है after surgery, wounded areas जो होते हैं जहां surgery की होती है उसको अच्छी से bacteria free करने के लिए वहाँ clean किया जाता है तो ये ये alcohol हम यूज करने वाले हैं rubbing alcohol तो इसकी actually basically smell बहुत ज़दा strong होती है अगर ये अकेला हम यूज करते हैं तो हमारी skin dry हो सकती है तो इसलिए हम इसके साथ यूज करने वाले हैं ये aloe vera gel ये मैं पतन जली का यूज करने वाले हूँ आप चाहे तो किसी और कोई भी कंपनी का यूज कर सकते है अब नेक्सली हम यूज करने वाले हैं विटमीन E की कैप्सुल्स ये ओप्शनल है आप चाहे तो डाल सकते हैं वनसिफ ये दो इंग्रिडियन से ही बना सकते हैं और नेक्सली ये मैं एसेंशिल उइल यूज कर दी हूँ लमेन ग्रास का है ये आप कोई भी यूज कर सकते हैं क्यूंकि एक्चली ये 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 कुछ रखी हुई स्प्रे बॉटल्स और पंप बॉटल्स थी जिसके अंदर हम हमारे होममेड तो प्रोपोर्शन शुट भी तू थर्ड कप ऑफ रबिंग अलकोहल तो ये इसो प्रोफाल रबिंग अलकोहल स्ट्रॉंग होता है बहुत स्ट्रॉंग होती है इसकी तो अगर कई लोगों को पसंद नहीं आती है तो इसलिए हम इसके अंदर एसेंशिल ऑफ डालते है वरन मैं ले लिया है अब इसे हम इस रबिंग अलकोहल के अंदर मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इसको विस्क कर लेंगे तो इस हाओ ये हमारा सैनिटाइजर रडी है बस ये दो इंग्रिडियन से भी आप सैनिटाइजर बना सकते है आपको उतने ही अच्छे एफेक्टिव र आप चाहे तो कोई भी रोज एसेंशल ओयल या कोई आपको जो पसंदे वो एसेंशल ओयल सकते हैं अब नेक्स ली इसके अंदर विटमिन E की कैप्सुल डाल दूंगी वो भी अगें ऑप्शनल है आप चाहे तो डाल सकते है वना स्किप बी कर सकते है तो दिस इस इस हाओ म निकालके इस मिक्षर में डाल दूंगी और हमारा ये जो मिक्षर है ये रेडी है तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो आप देख सकते हैं दोनों को अच्छे से मैंने काट लिया है और उनके ओल्स को अच्छे से स्क्वीज कर लिया है तो इस हमारा ये मिक्षर है आप देख सकते हैं जल को and water को अच्छे से हमें mix करना है क्योंकि जल अलोवेरा जल and water को mix करने में थोड़ा सा ताइम लगेगा भड़ आप विस्क करके भी mix कर सकते हैं तो this is how मैं अच्छे से इसको mix कर लूंगी आप देख सकते हैं हमारा hand sanitizer 100% effective, बहुती जादा cheap दामों में गर पे इस तरह ready हो गया है, तो आप अपने गर पे कोई भी spray bottles रखी हुई हैं या आप बाहर से भी खरीद के ला सकते हैं, अगर घर वाली यूज़ कर रहे हैं तो उसे एक बार rubbing alcohol से अच्छे से sanitize करें and then आप इस अच्छे से उस बॉटल में फिल कर सकते हैं, तो यह आप देख सकते हैं, अच्छे से mix हो गया है, अब आप देख सकते हैं, यह हमारा mixture बिल्कुल ready हो चुका है, बिल्कुल gel based जो था, iron water था, दोनों अच्छे से mix हो करें, तो चलिए मैं अब इसे फिल कर लेती हूँ, हमारे सिक्स्टी रुपीज की बॉटले खुर हैं, तो यह एक बॉ ठी भॉटल से एक रहल से हम बना सकते हैं, तो चलिए लिगा करने की थारे ।ो चलिए एक बौटले इसके अंदर यूज किया है, वो बहुत ही जादा बैक्टिरियास को और किल करने में बहुत ही जादा ये हलफुल है, तो ये अलकोहल, अगर आपको ओनलाइन केमिस्की शॉप से मिल जाता है, तो ठीक है वनना आपको उनकी लिंक्स दिस्क्रिप्शन में मिल जाएकी, तो अलोवेरा जल और विटमिन E की कैपसुल्स तो एजीली हर जगे अवेलबल होती है, और essential oil और कोई भी डाल सकते हैं, तो फ्रेंज चलिए अब आपको मैं सैनिटाइज करके दिखाती हूँ, तो इस इस आप देख सकते हैं, मैंने अपने हाथों पे ये स्प्रे किया है, ये अगर आप कमफड़ेबल है तो पंप बॉटल में आप फिल करके आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिलकुल बाहर जैसे सैनिटाइजर जैसी कंसिस्टेंसी है इसकी और एफेक्टिव रिजल्स तो है ही, तो 100% एफेक्टिव रिजल्स के लिए इस इस आप गर पे तो इनके इंग्रिडियन्स की आपको लेंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी अब्सव हो जाता है, तो इस इस आप भी जरूर ट्राइ करना, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो बिलकुल भी मत भूलना, लोगों तक शेर क करना, और अगर आपको पसंद आया है तो लाइक भी जरूर कर देना, तेका किस तरह मैंने बाहर जो आप खरीते हैं केमिस्ट की शॉप से एक बॉटल की दाम में मैंने चार बॉटल हैं सैनिटाइजर की बना दी तो इस इस हाओ ये बहुत ही जादा है ये और बहुत ही जल्स भी मिलेंगे उसके साथ साथ बहुत सस्ता भी है तो आप भी जरूर ट्राय करना गर पे इस तरह हैं सानिटाइजर बनाईए इस तरह आप अपने बच्छों को अपने हस्बंस को हर किसी को ये एक बॉडल दीजिए ताकि वो अपने साथ अपने साथ आपने ऑफिस मे आपको पसंद आया है तो लाइक करना भूल जाएं चलेगा शेयर करना बिल्कुल भी मत बूलना और सब्स्क्राइब करके बल आइकन को ज़रू हिट कर देना नेक्स वीडियो के लिए स्टेट्यून बाइ थैंक यू फो वाचिए सब्सक्राइब कर देता है